हर घर में जाकर अच्छी तरह ढूंडो की वो कहां छुपा हुआ है जाहे वो घर मारव का हो या रीज का किसी पर भी विश्रास मत करना है कि मारुती अरे अंजिना लौट आई तुम अंजिना तुम बिना किसी को बोले ही चली गए थी हां मा मैंने मन्नत मानी थी न कि जैसे ही मारुती लौट कर आएगा मैं सबसे पहले मंदर जाओंगी अधिक है मेरा मारुती कि बजरंग बली बजरंग बली जै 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 बजरंग बली पवन पुत्र बजरंग बली अंज्यनि सुत बजरंग बली का रवे रुत्र बजरंग बली जै कपीस बजरंग बली महावीर बजरंग बली राम दूट बजरंग बली सिरी राम भक्त बजरंग बली पंच मुखी बजरंग बली महाबली बजरंग बली भैहारी बजरंग बली हिसकारी बजरंग बली जै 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 बज रंग बले जै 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 बज रंग बले अब तो बताईए कि मारूती कहां है मारूती कहां हो तुम तुम्हारा मारूती आ जाएगा पुत्री देखो मारूती के पुरा लौटने और तुम्हारा तारा को दिये हुए श्राप के दूर हो जाने की प्रसंदता में हम सब लोगों ने एक बहुत भव्य अनुष्ठान का आयोजन करवाया है यह आप क्या कह रहे हैं मेरा श्राप हाँ अन्जना इश्वर की कुछ ऐसी कृपा हुई है महाराज बाली और तारा पर की तारा मा बनने वाली है है प्रभू तुमने मेरी सुन ली तारा मा बनेगी इसका आचल भी किलकारियों से बर जाएगा अहां अन्जना और किश्किंधा में सभी का यही कहना है कि यह जो कुछ भी हुआ है वो सब हमारे मारूती के कारण हुआ है मारूती मेरा लाल कहां है मेरा मारूती अन्जना अभी बताया ना अनुस्ठान होने वाला है और पुत्र केश्री उसी के लिए तैयारी में बाहर गए है और मारूती भी उसी के लिए पांच नदियों का जल लेने के लिए गया है अरो मारूती तो अब आता ही होगा हाँ क्या मारूती जल लेने गया है अपने उसे क्यों भेजा अंजना तुम यूहीं चिंता करती हो अरे मारूती अब उड़ना सीख चुका है इसलिए सबने विचार विमर्ष के बाद ही उसे भेजा है किन्तु आप लोगों को उसे नहीं भेजना चाहिए था अंजना कब तक मारूती को अपने आचल से बांध कर रखोगे तुम पर उसने बड़ी वीर्ता और बड़ी कुशलता से उन सब को दूर किया है केवल अपनी ममता के कारण ही तुम उस पर चिंतित रहती हो और कुछ नहीं मा हुना मा का रिदय तो ऐसा ही रहेगा का इसे प्रश का अद्रता हमने तुम्हें धूड लिया वानर्ष भगनदर्ष वानर को कर दो देखो भाग रहा है वो वालर बंचा नहीं चाहिए बगरा उसे पीछा करो ना रायन ना रायन गंधर्वराज यह नुमान जी किस जंजाल में फस गए हैं हाँ देखो जी यह तो धिकर समस्या उत्मन हो गई है अब वो जामद और मध्वन्ति का मिलन कराएं अन्यथा रीचों और वानरों में मित्रता करवाएं किन्तु गंधर्वराज इससे भी बड़ी समस्या यह है कि हनुमान इन रीचों पर प्रहार नहीं कर सकते क्योंकि इन्हें मित्र बनाना है जबकि ये सारे रीच उनके प्राण लेने पर उतारू है तु बुदर जाओ वो वानर बचने ना पाए शलो कि अगर्ण वानर को जीवित नहीं बत्ता चाहिए वो अगर्ण उसे अब तो इसी घर में आश्रे लेना होगा अब तो इसी घर में आश्रे लेना होगा वो देखो भाग रहे है अगर्ण उसारर को अगर्ण उसारर को अगर्ण उसारर को यह तो घोर संकट उत्पन हो गया देवरिशी प्रभू चाहे एक पल में अपनी शक्तियों से इन समस्याओं का समाधान कर देंगे किन्तु यहां तो इन्हे सामान मनुश्यों की भाति बचने के उपाय करने पड़ रहे हैं गंधर्व राज प्रित्वी पर अवतार लेने के कारण प्रभू को मानवी मर्यादाओं का पालन भी करना होता है गंधर्व राज अब तो जो होगा सो प्रभू ही जाने हम तो बस उनकी लीला देखने के अतिरेक्त और कुछ नहीं कर सकते अब देखना यह है के प्रभू इन रीचों से पीछा कैसे छुड़ा पाएंगे प्रभू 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 वह गया यह वारर फिर कहीं छुप गया है यह प्रभू ख्रभू शाσαर करात झार कराँ खrealम करानी च्रभू व piss कराँ добав minute क्या हुआ क्यों इतना शोर मचा रखा है इतनी रात को शवा करें देवी एक वानर आया था इस ओर तो तुम कहना क्या चाहते हो वो वानर मेरे घर पे है नहीं देवी मेरा आश्य यह नहीं था मैं तो यह कह रहा था कि उस वानर को मैंने छुपा लिया है मेरे घर में मेरे घर का निरिक्षन करोगे नहीं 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 देवी मैं तो अपना कर्तव्य कर्तव्य सेना पती मैं अच्छी तरह से समझती हूं कि कर्तव्य के आड़ लेकर आप प्रजा पर क्या क्या अत्याचार करते हैं पर मुझे साधारन प्रजा समझने की भूल मत करना मधुवन्ती हूं मैं आपको को नहीं जानता देवी आप तो जांवन जी की पत्री है मुझसे भूल होगी मुझे शबा कर दीजिए सुनो, सब चलो यासे बाहर आजाओ वानरबाला तुम्हें यहां किसी का भै नहीं खजाओ वानरबाल झाल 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 परमपिता हमें शक्ति दीजी हमने जिस स्वचन के साथ अपने पूरे जीवन को निभाने का संकल्प लिया था वो टूटने ना पाए वो कभी टूटने ना पाए परमपिता हे परमपिता मैंने जिस विश्वास और दृण्दा की साथ अपने पती के प्रति जो कठिन निर्णय लिया था उस निर्णय को कभी कम ना होने देना मुझे शेहन शक्ति दीजिए कि मैं कभी अपने मर्यादों को तूटने ना दूँ परमपिता वानरों की कारण ही मेरे जीवन के सारे सुक्चैन छिन गए मेरा मान सम्मान समाप्त हो गया और मैं एकांकी जीवन बिताने को विवश्च हो गई कि तो फिर भी पता नहीं क्यों मैं इस वानर वालों को बचाने से सुयम को रोक नहीं पाई कि यह वानर बालक मैं नहीं जानती कि तुम कौन हो और यहां कैसे आकर कि तुमने यहां आकर अपने ही मृत्यु के द्वार खोल दिये हैं और यदि अब तुम अपना जीवन बचाना चाहते हो तो जितना शीख रहो सके कि इस राज्य की सीमा से बाहर चले जाओ काकी ब्रणाम काकी कौन हो तुम और किस सम्मंद से मुझे काकी कह रहे हो बस यो समझ लीजिए काकी कि मैं आपका काकी काकी हो सकती है तुम वानर बालग हो और वानर और रीच में कभी कोई सम्मंद नहीं हो सकता है देखो तुम अभी तक इस लिए जीवी थो क्योंकि पता नहीं क्यों मेरे लिदय में तुम्हारे लिए स्नेह जाग उठा है काकी वही तो मैं कहा रहा हूं किसने किसी अपने के लिए ही जागरत होता है आप मेरी काकी हैं ममता मही और भक्ति मही काकी कि तुम पहले अपना परिचे दो तुम कौन हो और कहां से आये हो काकी मैं अंजुन प्रदेश से आया हूं महाराज केशरी का पुत्र में मारुदी हूं मैं अंजुन प्रदेश से आया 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 हूं मेरे अपने सारे सेरींगों के उसाथ राज्य का कोना कोना छान मारा किन्तु मुझे वो वानर नहीं मिला तुम्हें बहुत भूक लगी होगी ना भूक तो कश्के लगी है क्या अच्छा लगता है तुम्हें काजर का हलवा और अंजीर कीखी जय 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 बजरंग बली